दोस्तों most important and most awaiting video, संरचनात्मक मूल्यांकन और योगात्मक मूल्यांकन क्या होता है। अंग्रेजी में बात करें तो फॉर्मुलेटिव इवैल्यूएशंस और summative evaluations क्या होता है, आइए जानते हैं इसको क्या होता है। देखिए, इससे पहले कि हम किताबी भाषा जाने, उससे पहले आसान शब्दों में समझ जाइए क्या होता है इवैल्यूएशंस, वो भी संरचनात्मक इवैल्यूएशन। मान लीजिए कि मैंने आपको एक किताब दिया और आपसे कहा कि इस किताब का मूल्यांकन करो और बताओ कि इस किताब को और कैसे बेहतर बना सकते हैं, मतलब इसमें क्या-क्या कमी दोष है उसको हटा के कोई ऐसा सुझाव दो जो इस किताब को और बेहतर बनाता हो। तो इस मूल्यांकन को कहते हैं संरचनात्मक मूल्यांकन। कहने का मतलब जब हम किसी चीज़ को इम्प्रूव करने की बात करते हैं तो वह संरचनात्मक मूल्यांकन होता है। और इसी चीज़ को मान लीजिए आपकी किताब जो है वो पाठ्यक्रम पूरी होने के बाद आपसे कहा जा रहा है कि ये जो किताब है इसके बारे में मूल्यांकन करके बताओ कि क्या इस किताब को अगले साल भी पढ़ाना चाहिए कि नहीं पढ़ाना चाहिए। तुम हमें परिणाम बताओ, हमें रिजल्ट बताओ कि क्या यह किताब बेस्ट है, इसको अगले साल पढ़ाना चाहिए या नहीं चाहिए। तो अगर ये हम मूल्यांकन करेंगे तो वो योगात्मक मूल्यांकन। कहने का मतलब जो अल्पकालीन मूल्यांकन, जो जो छोटे समय की मूल्यांकन होती है संरचनात्मक, और जो एक परिणामात्मक मूल्यांकन होती है, एक परिणाम आपको निकालना होता है, आपको भविष्य की चीज़ें तय करनी होती हैं उस मूल्यांकन से, उसको योगात्मक मूल्यांकन कहते हैं। तो आसान भाषा में समझ गए, अभी मज़ा आ जाएगा आपको, पूरी चीज़ें ख़त्म और क्लियर हो जाएंगी। सबसे पहले देखिए, संरचनात्मक मूल्यांकन को इंग्लिश में फॉर्मुलेटिव इवैल्यूएशंस कहते हैं और इसे रचनात्मक या निर्णयात्मक मूल्यांकन भी कहते हैं। बहुत सारे बच्चों का सवाल ये था कि सर सीरीज में कुछ और लिखा है, क्या लिखा है, यही लिखा है ना। तो संरचनात्मक और फॉर्मुलेटिव इवैल्यूएशंस को रचनात्मक मूल्यांकन और निर्णयात्मक मूल्यांकन भी कहते हैं। अब आइए, जब कोई भी शिक्षण योजना अपनी प्रारंभिक या निर्माण अवस्था में हो, कहने का मतलब अभी अभी शुरू हुई हो या अभी चल रही हो, ख़त्म नहीं हुई हो, समझ में आ रही बात है। कोई भी शैक्षिक योजना अपनी प्रारंभिक या निर्माण अवस्था में हो हो और उसका मूल्यांकन करके उसमें सुधार किया जा सके, समझ आ रही बात, इस प्रकार के मूल्यांकन को संरचनात्मक मूल्यांकन कहते हैं। जब बात किसी चीज़ की किसी शैक्षिक योजना में सुधार की हो, फीडबैक की हो, तो वो क्या होती है, संरचनात्मक मूल्यांकन। आगे देखिए, किसी भी शैक्षिक योजना का मूल्यांकन जब उसकी प्रभावशीलता, गुणवत्ता के मंच मंच नियत आयत आय उपयोगी को बढ़ाने के लिए किया जाता है तो वो संरचनात्मक मूल्यांकन होती है। कहने का क्या मतलब हुआ, देखिए दोस्तों, मान लीजिए किसी शैक्षिक आप जो काम कर रहे हैं उसकी प्रभावशीलता, गुणवत्ता और वांछनीयता, यहाँ पे थोड़ी सी लिखने में मिस्टेक हुई, वांछनीयता और उपयोगिता बढ़ाने के लिए जब हम किसी चीज़ को बेहतर बनाते हैं तो कैसे करते हैं, उसकी गुणवत्ता को बेहतर बनाते हैं, उसकी प्रभावशीलता को, उसकी उपयोगिता को और उसकी वांछनीयता। तो वही बात की जा रही है, सेम इसी चीज़ को दूसरे शब्दों में लिखा जा रहा है। इसमें थोड़े से वैज्ञानिक शब्द इस्तेमाल कर दिए गए कि जब किसी शैक्षिक योजना का मूल्यांकन जब उसकी प्रभावशीलता, गुणवत्ता, वांछनीयता और उपयोगिता बढ़ाने के लिए किया जाता हो तो वह संरचनात्मक मूल्यांकन कहलाती है। अभी इससे पहले मैंने क्या बताया कि जब किसी सुधार के लिए, वो आसान शब्दों में सुधार, लेकिन थोड़ी सी वैज्ञानिक शब्द यहाँ पे लगा दिया गया, प्रभावशीलता, गुणवत्ता, वांछनीयता और उपयोगिता बढ़ाने के लिए वो संरचनात्मक मूल्यांकन होती है। अब देखिए इसका उद्देश्य क्या होता है भाई, इसका उद्देश्य शैक्षिक कार्यक्रम तैयार की गई योजना की कमियों को इंगित करना, मतलब जो कमी है उसको फाइंड आउट करना और उसको सुधार करने के उपाय बताना। मैंने आपको किताब का एग्जाम्पल दिया ना, बेस्ट एग्जाम्पल है, अगर वो समझ गए तो पूरी कहानी खत्म। संरचनात्मक मूल्यांकन को पढ़ाते समय शिक्षण प्रक्रिया मध्य में ही किया जाता है, ठीक है, पढ़ाने के मध्य में किया है। अब योगात्मक मूल्यांकन को देख लेंगे तो साफ चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। देखिए योगात्मक मूल्यांकन से अभिप्राय है किसी पूर्व निर्मित, मतलब पहले से निर्माण हो चुकी हो, पूर्व निर्मित शैक्षिक कार्यक्रम या योजना के गुण व दोष की जानकारी इसलिए एकत्रित करने से है जिससे उसके कार्यक्रम या योजना को स्वीकार करने या भविष्य में जारी रखने के संबंध में निर्णय लिया जा सके। मैंने क्या कहा था, कहा था कि पूर्व निर्मित मतलब पहले से निर्माण हो चुकी वह किताब जो पहले से निर्माण है, पूर्व निर्मित हो, उसके भविष्य के बारे में उसकी फैसला करना, उसके भविष्य के बारे में स्वीकार करना कि इसको भविष्य में जारी रखना है या नहीं रखना है, ठीक है, चीज़ें समझ में आ रही। तो योगात्मक मूल्य मूल्यांकन से क्या अभिप्राय है कि पूर्व निर्मित शैक्षिक कार्यक्रम या योजना के गुण व दोष की जानकारी इसलिए एकत्रित करना करना किस लिए करना, इसलिए एकत्रित करना जिससे उस कार्यक्रम या योजना को स्वीकार करने या भविष्य में जारी रखने के संबंध में निर्णय लिया जा सके। मान लीजिए किसी विश्वविद्यालय में कोई बुक पढ़ाना हो तो ये चीज़ें उस बुक का मूल्यांकन करना कि क्या सच में इस किताब को पढ़ाना है या सच में इस विषय को अपने पाठ्यक्रम में रखना है, तो उसके बारे में निर्णय लेना, या फिर जब आपकी नई क्लास शुरू हो रही है तो क्या इसको सिलेबस में रखना है, इसका निर्णय लेना ही क्या कहलाता है, योगात्मक मूल्यांकन कहलाता है। समझ में आ गई बात? तुम संरचनात्मक में क्या था, सुधार करना था, ठीक है, मध्य में ही, और इसमें क्या था भाई, इसमें निर्माण करने की, सॉरी स्वीकार करने की क्या करना, डिसीजन लेना, मतलब क्या करना, डिसीजन लेना मतलब निर्णय लेना, ठीक है। अब आइए बात करते हैं, देखिए योगात्मक मूल्यांकन सत्र के अंत में होता है, ठीक है, सत्र के अंत में होता है। यह दीर्घकालीन निर्णय लेने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, इसका निष्कर्ष ही अंतिम परिणाम होता है। समझ में आ रही बात? जो निष्कर्ष निकल गया आपका योगात्मक मूल्यांकन में, किसी चीज़ को लेकर आप योगात्मक मूल्यांकन कर रहे हैं और आपका निष्कर्ष निकल गया कि हाँ ये चीज़ें सही हैं, इसको आगे जारी रखना चाहिए, तो वही निर्णय क्या होगा भाई, अंतिम परिणाम हो जाएगा। और अगर आपका निर्णय निकल गया कि नहीं इस चीज़ को आगे जारी नहीं रखना है, मतलब वो आपका अंतिम परिणाम होगा, इसको नहीं रखना है, ठीक है। तो ये हो गया योगात्मक मूल्यांकन।
अब इन तीनों, इन दोनों का अंतर देख लीजिए, चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। क्या हुआ भाई, संरचनात्मक मूल्यांकन का अंतर देखिए। सबसे पहले संरचनात्मक मूल्यांकन शैक्षिक कार्यक्रम में योजना में सुधार के लिए मूल्यांकन है, ठीक है, जबकि योगात्मक मूल्यांकन किसी शैक्षिक कार्य या योजना में योजना को स्वीकार करने अथवा उसे भविष्य में जारी रखने या न रखने के निर्णय लेने से की गई मूल्यांकन, निर्णय लेने के लिए की गई मूल्यांकन, समझ में। इसमें सुधार की बात की जाएगी, इसमें निर्णय लेने की बात की जाएगी कि भविष्य में इसको जारी रखना है कि नहीं रखना है। देखिए, यह मूल्यांकन अल्पकालीन निर्णय लेने के लिए सहायक होता है, जबकि योगात्मक मूल्यांकन दीर्घकालीन निर्णय लेने के लिए सहायक होता है। इसकी प्रकृति सुधारात्मक होती है, जबकि इसकी प्रकृति परिणात्मक होती है, ठीक है। बिल्कुल आसान शब्दों में, शैक्षिक अधिगम प्रक्रिया के मध्य समय पर ही लिया जाता है। ये जो मूल्यांकन किया जाता है ना, वो शैक्षिक अधिगम की प्रक्रिया के मध्य में ही किया जाता है, जबकि ये क्या होता है भाई, अंत में किया जाता है, ठीक है, अंत में किया जाएगा। इसके निष्कर्ष अंतिम परिणाम में शामिल नहीं होते। क्यों नहीं होते? मान लीजिए एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ, मान आप जो मिड टेस्ट लेते हैं, आप वीकली टेस्ट लेते हैं, वो आप क्या देखते हैं कि बच्चा किस हद तक पढ़ रहा है, उसके अंदर क्या सुधार हुआ। जो आपका फाइनल एग्जाम्स होता है वो ये देखना है कि बच्चा पास होगा कि नहीं होगा, उसे अगले क्लास में जाना है कि नहीं जाना। तो मान लीजिए कोई बच्चा मिड टेस्ट में फेल हो जाता है, तो क्या मतलब उसको आगे फाइनल में फेल कर देंगे? नहीं। तो क्या होगा भाई, यह निष्कर्ष अंतिम परिणाम में शामिल नहीं होता है। यह अंतिम परिणाम की बात की जा रही है, आपको जो रिजल्ट लेना है, जो परिणाम बताना है कि इसको अगले कक्षा में भेजना है कि नहीं भेजना है, तो उसमें ये शामिल नहीं होगा। लेकिन हाँ, अगर आपने इसमें बता दिया कि बच्चा फेल तो मतलब फेल, तो इसका निष्कर्ष ही अंतिम परिणाम होता है। किसका? योगात्मक मूल्यांकन की। चीज़ें समझ में आई कि नहीं आई? एक और एग्जाम्पल के तौर पे समझ जाइए, बस चीज़ें समझ जाइए, बाकी लिखना तो अपने शब्दों में होता है, ठीक है। संरचनात्मक मूल्यांकन का मतलब ये भाई अब मध्य पाठ्यक्रम के मध्य में ही अल्पकालीन के लिए की गई मूल्यांकन है, जो ये बताता है कि कि पाठ्यक्रम में किस प्रकार से सुधार करना है, ठीक है। कोई कमी हो, कोई दोष हो तो उसको उसको इंगित करके उसको इंगित करके उसके सुधार के लिए किया गया मूल्यांकन है। कौन सा भाई? संरचनात्मक, ठीक है। और योगात्मक क्या है भाई? योगात्मक ये परिणाम बताने के लिए किया गया मूल्यांकन है कि ये चीज़ें भविष्य में जारी रखना है या नहीं रखना है, या फिर इस चीज़ को स्वीकार करना है या नहीं करना है। चीज़ें क्लियर हो गई, उम्मीद है दोस्तों चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अब बात करते हैं दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, कौन कौन से भाई? अब बात करते हैं बात करते हैं किसके बारे में, सतत और व्यापक मूल्यांकन, ठीक है। तो सतत और व्यापक मूल्यांकन के बारे में बात करेंगे दोस्तों इस वीडियो में नहीं, अगले वीडियो में, ताकि अपलोड करने में इशू ना हो। तो मुझे ये बताइए कि क्या ये चीज़ें क्लियर हुई कि नहीं, योगात्मक मूल्यांकन चीज़ें क्लियर हुई कि नहीं हुई। तो अगर योगात्मक मूल्यांकन के बारे में अगर आपको लिखना हो, क्या आप आसानी से लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं दोस्तों। तो ये हो गया योगात्मक मूल्यांकन और संरचनात्मक मूल्यांकन, ठीक है। अब अगले वीडियो में बात करते हैं सतत और व्यापक मूल्यांकन, किसको? कंटिन्यूअस एंड कॉम्प्रहेंसिव इवैल्यूएशंस। मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों। जय हिंद, जय भारत। कैसा लगा ये वीडियो कमेंट बॉक्स में जरूर।